Steel bar requirement for different span of slab. जो आपकी Slab होता है, जो आपका लिंटल प्रोवाइड करते हो, जिसको आप लेंटर बोलते हो या फिर छत जो बोलते हो, उसको मैं जो सरिया प्रोवाइड किया जाता है वो कम से कम क्या रहना चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक टेबल लेकर आ गया हूँ जिसकी जो अगर आपकी जो छत है, जैसे कि आपका जो Slab है, ठीक है, ये आपका Slab है, तो इसकी जो दूरी है वो आपकी दस फीट है या फिर दस फीट या फिर ग्यारह फीट या फिर बारह फीट है मिनिमम या मैक्सिमम। तो वहाँ पे सरिया का जो रेनफोर्समेंट है वो कैसे प्रोवाइड करना है। पहले मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपका दस फीट या फिर बारह फीट क्या है तो वहाँ पे सबसे आपको पता ही होगा मेन रेनफोर्समेंट क्या रहता है, बार और क्रॉस बार क्या रहता है, डिस्ट्रीब्यूशन बार रेनफोर्समेंट कैसे प्रोवाइड करते हैं। जब आपका दस का फीट होता है तो सबसे पहले ये सरिया प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है, main reinforcement main reinforcement provide किया जाता है। उसके बाद ही ये वाला जो सरिया है ये प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो आपको क्लियर हो गया होगा। तो दस फीट भी बारह फीट। तो उसके बाद हम बात कर लेते हैं स्पैन के ऊपर। जैसे कि आपका स्पैन ऑफ Slab अगर दस फीट की दूरी है, जब फिर तीन मीटर की दो दूरी है, ये वाली जो दूरी है तीन मीटर की है, तो वहाँ पे थिकनेस ऑफ Slab को आपको कम से कम थिकनेस Slab क्या रखना चाहिए, कम से कम आपको साढ़े चार इंची की थिकनेस आपको यूज करना चाहिए। जहाँ पे लिखा रहता है कि one twenty five M M minimum जो थिकनेस रहना चाहिए one twenty five M M, ठीक है। यहाँ पे होता है आपका पाँच इंची। तो यहाँ पे मिनिमम और रिक्वायरमेंट अगर दस फीट की कम से कम दस फीट की जो छत है तो वहाँ पे आप जैसे दस फीट है, जैसे आपका ये है आपकी छत, तो ये आपका दस फीट है और ये आपका आठ फीट है, या फिर दस फीट दस की है, मतलब आपका जो स्पैन है छत के अंदर Slab के अंदर दस फीट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए कोई भी दूरी। तो वहाँ पे रेनफोर्समेंट आप साढ़े चार इंची कर सकते हो थिकनेस। उसके बाद हमारा मेन रेनफोर्समेंट उसमें क्या रहता है, मेन रेनफोर्समेंट मतलब शॉर्टर स्पैन, जो दूरी कम रहती है, तो वहाँ पे आप दस एम एम का सरिया यूज कर सकते हो और एक सौ पचास M M centre to centre, मतलब तीन सूत का सरिया आप यूज कर सकते हो छः इंची सेंटर टू सेंटर पे। मतलब कि जो दूरी है इस सरिया से, ये वाला जो सरिया, इन दोनों के जो दूरी है बीच में वो आपकी छः इंची रहनी चाहिए कम से कम। उसके बाद आपका डिस्ट्रीब्यूशन बार, डिस्ट्रीब्यूशन बार कौन सा रहेगा, ये वाला जो बार रहता है, तो वो कम से कम आपको आठ एम का यूज करना चाहिए और आठ इंची सेंटर टू सेंटर, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन बार तो सभी आपको आठ इंची यूज करना चाहिए और मेन रेनफोर्समेंट सभी आपको पाँच एम का पाँच इंची पे यूज करना चाहिए, जैसे पाँच इंची। और यहाँ पे जब मैंने बताया आपको दस एम एम, तो मतलब दस एम को यहाँ पे जस्ट ओनली एक वन दस फीट की अगर दूरी है तो वहाँ पे आप छः इंची यूज कर सकते हो, ठीक है। और बाकी सभी में जो दूरी है कम से कम पाँच इंची कर सक करना चाहिए। और अगर आपको ये मैं बता रहा हूँ जनरली, मतलब वन फ्लोर टू फ्लोर या फिर मैक्सिमम तीन फ्लोर तक, इससे ऊपर जाते हो तो अगर आपको थोड़ा लोड डिज़ाइन नहीं है, जैसे कि आपका लोड डिज़ाइन जैसे मल्टी स्टोर बिल्डिंग है या फिर चार फ्लोर का बिल्डिंग बना रहे हो या फिर आपका लोड ज़्यादा है कॉलम बीम स्ट्रक्चर पर बना रहे हो, तो वहाँ पे आप डिज़ाइनिंग करवा लेंगे तो सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक मिनिमम बेसिक्स बता रहा हूँ, कम से कम रेनफोर्समेंट आपको क्या रखना चाहिए।
उसके बाद हमारा 11 फीट, अगर कोई छत की जो दूरी है 11 फीट की रहती है या फिर 3.35 मीटर रहता है तो वहाँ पे थिकनेस आपको कम से कम 4 इंची से 5 इंची आपको रख देना चाहिए। जो स्टैंडर्ड जो थिकनेस रहती है वो आपकी 5 इंची रहता है स्लैब की थिकनेस, इससे कम आपको नहीं रखना चाहिए, ठीक है। और मेन रेनफोर्समेंट कम से कम जो दूरी है 10 एम का सरिया 5 इंची सेंटर टू सेंटर पे आपका जो सरिया रहेगा, जैसे मैं आपको बताता हूँ इस तरह से, ये आपका मेन रेनफोर्समेंट। तो सबसे पहले आपने दूरी है तो ये मैं इसका क्रॉस सेक्शन में बताता हूँ इस तरह से, ठीक है। तो ये वाला जो सरिया है, ये वाला जो मेन रेनफोर्समेंट हो गया यहाँ पर, तो ये वाला सरिया रहेगा आपका 10 एम एम का, ठीक है। और ये वाला जो सरिया हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका आठ एम एम का, आठ एम एम का, ठीक है। और ये आपका जो स्पेसिंग रहेगी आठ इंची सेंटर टू सेंटर, और ये वाली जो स्पेसिंग रह जाएगी वो आपकी रह जाएगी पाँच इंची सेंटर टू सेंटर। तो कम से कम आपको जो स्पेसिंग है ये आपको रखना है अगर आपकी जो दूरी है ग्यारह फीट की स्लैब की है तो, ठीक है। और वहीं हम बात करते हैं अगर स्लैब की जो दूरी है बारह फीट की है तो वहाँ पे आपको क्या रखना चाहिए, बारह एम मतलब बारह सेंटीमीटर कम से कम आपको पाँच इंची से छः इंची की जो और मोटाई है स्लैब की वो आपको रखना चाहिए। दस एम एम का सरिया आपको कम से कम इसमें यूज करना, अगर बारह एम की जो स्लैब है बारह फीट की दो दूरी है वहाँ पे आप दस एम एम का यूज करना चाहिए, ठीक है। आ, उसके बाद हमारा एक सौ पच्चीस है, मतलब तीन सूत का सरिया रहता है, पाँच इंची सेंटर टू सेंटर। और वहीं हम बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन बार की, जो आपने इस तरह से ये वाला जो सरिया बार करते हो, क्रॉस बार इसका बोल सकते हो, तो वहाँ पे हमारा आठ एम का सरिया आठ इंची आठ इंची सेंटर टू सेंटर, मतलब आठ एम का सरिया रहेगा और आठ इंची सेंटर टू सेंटर। ये जो दूरी है इस इस सरिया इस सरिया से इस सरिया की जो दूरी है वो कम से कम आपको आठ इंची रखना ही रखना चाहिए। उसके बाद हमारा मेन बार और एक्स्ट्रा बार कैसे प्रोवाइड करना है वो भी हम जान लेते हैं कि आपका जो मेन स्लैब है, जैसे आपकी कोई स्लैब है इस तरह से स्लैब है, ठीक है, तो सबसे पहले आपको मेन रिफोर्समेंट ये वाला जो सरिया है इस तरह से प्रोवाइड करना है। ये आपको प्रोवाइड करना चाहिए अल्टीनेट। अल्टीनेट का मतलब क्या रहता है कि यहाँ पे बीम सपोर्ट रहता है, इधर से बीम, इधर से बीम, ये बीम रह जाता है, तो ये आपका बीम के टॉप में चला जाता है। जैसे आपकी ये बीम है इधर से, तो ये बीम है, तो ये आपका बीम के टॉप में चला जाता है और ये वाला आपको बीम के ऐसे बॉटम में चले जाता है, ठीक है। ये अगर स्लैब की इसकी जो थिकनेस रहती है स्लैब की वो आपकी पाँच इंची ये आपका बीम के ऊपर जाता है। कि आपकी जो बीम के जो लोड है वो रजिस्ट कर लेता है। बीम बीम का, का बीम का काम क्या रहता है, जो भी स्लैब आता है, जैसे आपकी कोई प्लेट रख दीजिए या फिर कोई गत्ता रहता है तो गत्ता रख दीजिए, ठीक है। तो उसके ऊपर जब भी आप कोई लोड डालेंगे तो वो लोड कहाँ पे इफेक्ट करेगा, बीम के ऊपर इफेक्ट करेगा, ठीक है। अगर स्लैब का सरिया है तो कम से कम कोशिश करना चाहिए कि वो इस तरह से प्रोवाइड करे ताकि जो लोड है वो बॉन्ड स्ट्रेंथ आपको बीम के अंदर बना के रखे, ठीक है। बीम ताकि वो खींचे ना, नीचे स्ट्रेस ना हो, इसके अंदर स्ट्रेस ज़्यादा डेवलप रहेगा तो स्ट्रेस की वजह से बीम के स्लैब के अंदर क्रैक्स आ जाएंगे। तो इस वजह से ये जो बॉन्ड ये स्लैब का रिइंफोर्समेंट कर प्रोवाइड करते हो आप, तो कम से कम आपको ये एल बॉन्ड देना चाहिए ताकि स्ट्रेस है वो डेवलप ज़्यादा ना हो।
ठीक है। तो ये आपका मेन रेनफोर्समेंट हो जाता है और उसके ऊपर जो प्रोवाइड करते हो ये आपका डिस्ट्रीब्यूशन बार, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन बार या फिर इसको आप क्रॉस बार भी, काफ़ी लोग क्रॉस बार भी बोल देते हैं, ठीक है। और उसके बाद हमारा ये बेंटअप बार इस तरह से बेंटअप हुआ तो ये आपका ये बॉटम में चले गया, फिर इधर से मेन रेनफोर्समेंट सरिया आया तो ऐसे ऊपर टॉप पे हो गया, ये आपका बेंटअप हो गया इधर से। और ये हमारा डिस्ट्रीब्यूशन बार, जैसे ये एक्स्ट्रा बार, ये इसको बोला जाता है एक्स्ट्रा, ये है एक्स्ट्रा बार, ठीक है, ये एक्स्ट्रा बार हो जाएगा। अगर इधर भी कोई इधर से कोई कॉलम जा रहा है तो ये आपका टॉप में उधर आके भी एक्स्ट्रा हो जाएगा। ये एक्स्ट्रा बार कहाँ पर डाला जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ये बेंटअप है तो एक बेंटअप और आएगा इधर से हो गए, ठीक है, एक अल्टरनेट हो अल्टरनेट हो जाता है, तो जो इन दोनों की जो दूरी है ऊपर जाने के बाद वो कम हो जाती है, तो इस वजह से यहाँ पे ये एक्स्ट्रा बार डाल दिया जाता है, ठीक है। तो ये मेन बार रहता है एक्स्ट्रा बार। और एक्स्ट्रा बार का क्या काम रहता है और बेंटअप बार का क्या काम रहता है कि जो एंड सपोर्ट होता है, एंड सपोर्ट में क्या इसको रजिस्ट करने के लिए, बेंडिंग मोमेंट को रजिस्ट करने के लिए, आपकी जो बेंडिंग मोमेंट क्या रहता है कि मैक्सिमम कहाँ पे रहता है, मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे रहता है, बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे रहता है मैक्सिमम, ठीक है, बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम यहाँ पे रहता है, पर लेकिन रेन बेंडिंग मोमेंट जब कहाँ पे होता है ना स्टार्ट, यहाँ से होना स्टार्ट हो जाता है, कहाँ पे इस तरह से, जैसे कि लोड है तो बेंडिंग मोमेंट होना स्टार्ट यहाँ से हो जाएगा एंड सपोर्ट से। तो एंड सपोर्ट को ही हमें स्ट्रेंथ इतना बना देना है ताकि जो लोड है इफेक्ट ना करे। जैसे यहाँ पे सपोर्ट है, यहाँ पे लोड करेंगे तो यहाँ पे इफेक्ट, जैसे कि ये थोड़ा इधर से बन गया है, कैंटिलीवर की तरह बना दिया, अगर इस लोड इफेक्ट करेगा तो कहाँ से यहाँ से बेंड मूवमेंट होना स्टार्ट करेगा, ठीक है। तो इस वजह से इसको डबल एनफोर्समेंट प्रोवाइड कर देना चाहिए। और यहाँ पे आपको चेयर प्रोवाइड करना चाहिए, इधर भी आपको चेयर प्रोवाइड कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से कम से कम आपको सरिया Slab के अंदर प्रोवाइड किया जाता है। इस तरह आपको ये आप देख लेंगे तो टेबल, तो कम से कम रेनफोर्समेंट क्या प्रोवाइड करना है आपको कॉलम उस Slab के अंदर। तो Slab के अंदर काफ़ी लोग क्या बोलते हैं कि दस एम आठ एम का क्यों देना चाहिए, कि ये क्या रहता है कि जो इसकी जो कंप्रेसिव जो इसकी जो या यील्ड स्ट्रेस रहती है वो भी हमारे इतनी रहती है, जैसे कि दस एम का सरिया है, बारह एम का सरिया है, तो कॉलम के अंदर आप देते हो बारह एम एम का मैक्सिमम डाया का, तो वो क्या रहता है एक्सेल ही लोड करता है। जैसे कि आपका क्या रहता है, ये आपका कॉलम रहता है, ठीक है, कॉलम के ऊपर जो लोड डालते हैं वो एक्सियली इफेक्ट करता है। सरिया का जो डाया रहता है, डाया का जो डाया रहता है, जैसे बारह एम का रहता है तो काफ़ी सरिया डाल देते हैं हम इसमें, तो सरिया डालने की वजह से इस इस तरह से इफेक्ट करेगा ये, मतलब बेंड मोमेंट होना स्टार्ट करेगा। लेकिन Slab के अंदर क्या रहता है, Slab और बीम के अंदर क्या रहता है कि जब हम यहाँ पर लोड इफेक्ट करेंगे, ये कॉलम के अंदर टाई अप हो जाता है। जैसे ही हमारा Slab अंदर होता है, Slab का क्या रहता है कि जो स्ट्रेस डेवलप होता है इसके अंदर, Slab के अंदर बेंडिंग मोमेंट यहाँ पे होगा तो स्ट्रेस इसमें डेवलप होगा, तो यहाँ से सपोर्ट से तो ये हो जाता है इस, मतलब इस तरह से वो सपोर्ट कर लेता है प्रॉपरली से Slab को, ठीक है, ये स्ट्रेस को रजिस्ट करता है आपकी Slab के अंदर।
तो इस वजह से हमारा आठ एम एम और दस एम का दस एम का सरिया दिया जाता है, आठ बारह एम का सरिया दिया जाता है। तो उससे क्या होता है आपका आपका लोड, वो डेड लोड, आपका जो स्लैब का जो डेड लोड है वही बढ़ता है आपका बारह एम से। तो कोशिश करना चाहिए कि जो कॉम्बिनेशन रहता है आपका स्लैब के अंदर, स्लैब के अंदर कॉम्बिनेशन जो रहता है आपका बारह एम एम दस एम एम का रह जाता है, और वहीं आप दस एम एम और बारह दस एम एम और आठ एम एम का सरिया कॉम्बिनेशन अच्छा रहता है, ठीक है। तो ये रेनफोर्समेंट आपको कम से कम प्रोवाइड किया जाना चाहिए। मल्टी स्टोरी बिल्डिंग के अंदर आपने देखा होगा टोटल सिंपल सिंपल आठ एम एम का ही सरिया दिया जाता है, क्योंकि वहाँ पे जो स्पैन है दस फीट या फिर मैक्सिमम ग्यारह या फिर बारह, मैक्सिमम बारह फीट तक होती है, और मिनिमम आपके दस आठ नौ फीट तक ये मिनिमम रहता है, ठीक है। जैसे ही जैसे स्पैन बढ़ता जाता है, जैसे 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 आपका स्पैन, जैसे ये स्पैन बढ़ जाता है, जैसे दूरी बढ़ जाती है, तो वहाँ पे रेनफोर्समेंट यहाँ पे क्या करते हैं कि बीच में एक टाई बीम डाल देते हैं, जैसे हिडन बीम जिसको बोला जाता है, वो हिडन बीम डाल दिया जाता है ताकि जो स्लैब की जो दूरी की जो दूरी है उसको रजिस्ट कर ले, बेंडिंग मोमेंट को ये ना होने दे, ठीक है, बेंड मोमेंट बेंड ना होने दे स्लैब को। तो ये बेसिक्स रेनफोर्समेंट है। तो आई होप आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।